नमामि सद्गुरुं शांतम सच्चिदानंद विग्रहम पूर्ण ब्रह्म परानंदम ईशमाळंदि वल्लभम। प्रिय शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आप सबका पुनः स्वागत है। मैं doctor Chandan Kumar Mishra, assistant professor, वेद विभाग, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय, पुरी, उड़ीसा से आप सबके बीच उपस्थित हूँ। आज मैं पुनः उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रम के अंतर्गत पुस्तक क्रमांक दो, पाठ सत्रह, सप्तदश पाठ, जो कि Hirnaygarbh सूक्त के नाम से है, उसके प्रथम भाग का अध्ययन करेंगे। यह ऋग्वेदीयं Hirnaygarbh सूक्तम दशमं मंडलम सूक्तम 121। ऋग्वेद का यह Hirnaygarbh सूक्त है, जो कि ऋग्वेद के दसवें मंडल में सूक्त संख्या 121 है। ऋषिभिः तपसा दिव्य चक्षुर्भ्याम यद ज्ञानं लब्धं यः शब्दराशिः अधिगतः स वेदः। ऋषियों के द्वारा, जैसा कि कहा गया है, ऋषयो मंत्रद्रष्टारः, अतः ऋषियों के अपने दिव्य तपस्या के प्रभाव से उनके दिव्य चक्षुओं को जो साक्षात्कार प्राप्त हुआ, ज्ञान रूपी विशिष्ट दर्शन जो उन्होंने किया, जो शब्द राशि उन्होंने ज्ञान के द्वारा अपने तप प्रभाव के द्वारा प्राप्त किया, वह वेद है। इंद्रियाणाम वैकल्यवशात् इंद्रियजन्य ज्ञाने भ्रम प्रमादादिकं संभवति, परंतु इंद्रियातीतं ज्ञानं न केनापि दुष्टेन इंद्रियेण भवति। अतएव तद्ज्ञानं भ्रम प्रमादादि दोषवर्जितमेव भवति। अतः वैदिकं ज्ञानम् अद्यापि भ्रमरहितं वर्तते। शरीर के अंतः इंद्रियों की विकलता के कारण इंद्रिय के द्वारा जो ज्ञान उपलब्ध होता वह भ्रम प्रमादादि उस ज्ञान में संभव हो सकता है, परंतु इंद्रियातीत ज्ञान किसी दुष्ट इंद्रिय के द्वारा संभव नहीं है। अतएव वह ज्ञान जो अंतः इंद्रिय के द्वारा ज्ञान प्राप्त होता है वह भ्रम प्रमाद इत्यादि दोष से वर्जित रहता है। अतएव वेद भी महर्षियों के दिव्य चक्षु से, जो कि अंतः इंद्रिय है, ऐसे दिव्य चक्षुओं के द्वारा तप प्रभाव से प्राप्त ज्ञान है। इसीलिए वैदिक ज्ञान आज भी भ्रम रहित है। वैदिक ज्ञान में किसी प्रकार का भ्रम, प्रमाद इत्यादि दोष नहीं रहता है।
वेदेषु भिन्नः वेदः, ऋग्वेदः, यजुर्वेदः, सामवेदः, अथर्ववेदश्चेति। चार प्रकार के वेद हैं बटे हुए भिन्न भिन्न चार वेदों में ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद इस प्रकार हैं। तेषु ऋग्वेदे देवता स्तुति वर्तते। उनमें जो प्रथम ऋग्वेद है, उनमें ऋग्वेद में देवताओं की स्तुतियों का वर्णन प्राप्त होता। अतएव कहा गया, ऋच्यते स्तूयते अनया ऋक, जिसके द्वारा स्तुति की जाए उसको ऋक कहा जाता। ऐसे स्तुतियों का संकलन जिस वेद में है उस वेद का नाम ऋग्वेद है। तस्यैव ऋग्वेदस्य अंशभूतमिदं हिरण्यगर्भसूक्तम् इदमत्र अस्माभिः पठनीयम्। इसी स्तुतिगत ऋग्वेद के अंशभूत यह Hirnaygarbh सूक्त जो कि दसवें मंडल में प्राप्त होता है, इस सूक्त का अध्ययन आज हम लोग करेंगे। ऋग्वेदीय देवता स्वरूपाणाम अध्ययन काले स्पष्टमेव ज्ञायते यत् ऋग्वेदे एकस्याः एव परमसत्तायाः स्तुतिः विविध नाम्ना अक्रियत। ऋग्वेद में जो देवताओं का स्वरूप प्रतिपादित किया गया है, उसके अध्ययन से यह स्पष्ट होता है कि ऋग्वेद में एक ही परमसत्ता की स्तुति अनेक नामों से किया गया है। किमर्थम् इत्युक्ते वक्तुं शक्यते यत् सर्वेषां देवानां गुणसाम्यात्। यदि ऐसा प्रश्न हो कि क्यों एक ही सत्ता की स्तुति ऋग्वेद में प्राप्त होती है, तो आप बता सकते हैं कि सभी देवताओं में गुणसाम्य है। एक एव आत्मा बहुधा स्तूयते, इस प्रकार की चर्चा वेदों में प्राप्त होती है, वैदिक ग्रंथों में प्राप्त होती है कि एक ही देवता अनेक नामों से विख्यात होते हैं। एकम सद विप्रा बहुधा वदन्ति, यह ऋग्वेद के मंत्र का एक अंश है। बहुयुगेभ्यः पूर्वं संपूर्णा सृष्टिः एकेन महता जलसमूहेन व्याप्ता आसीत्। बहुत काल पूर्व यह संपूर्ण सृष्टि, सृष्टि के आरंभ में आप कह सकते हैं, सृष्टि के आरंभ में यह संपूर्ण सृष्टि एक महान जलकोश के द्वारा व्याप्त रही, संपूर्ण सृष्टि जलमय रही, ऐसा कहा जा सकता है। तस्मात् देवता स्वरूपः तथा बीजभूतः Hirnaygarbhः नूतन सृष्ट्यर्थम आविर्बभूव। अतः उस जल में व्याप्त सृष्टि को अग्रसर करने के लिए देवता स्वरूप बीजभूत Hirnaygarbh नूतन सृष्टि के लिए Hirnaygarbh के रूप में वह विराट ब्रह्मस्वरूप का आविर्भाव हुआ। वह Hirnaygarbhः एव प्रजापतिः इति नाम्ना ख्यातः। वह Hirnaygarbh ही प्रजापति के नाम से विख्यात हैं।
वैदिकाः ऋषयः स्वस्य उपास्यं देवं सदैव अपूजयन्। ते सर्वदा स्वकार्यसिद्ध्यर्थं स्वोपास्य देवम् आह्वयन्ति। Hirnaygarbh सूक्त की पूजनीयता के विषय में कुछ चर्चा यहाँ करते हैं। वैदिक ऋषिगण अपने उपास्य देवों की सदैव उपासना में रत रहते हैं। वे हमेशा अपने कार्य की सिद्धि के लिए अपने उपास्य देवताओं के आह्वान कर्म में लगे रहते हैं। ते प्रजापतिम आह्वयन्तः वदन्ति, हे सत्यधर्मन प्रजापते, त्वं पृथिवीं द्युलोकञ्च उत्पादितवान्। वे ऋषिगण प्रजापति को आह्वान करते समय बोलते हैं कि हे सत्यधर्मन, हे सत्य ही धर्म हो जिसका ऐसा, हे सत्यधर्मन प्रजापति, आप पृथ्वी और द्युलोक को उत्पन्न किए। आनंदकारिणम चंद्रमसम समस्त जलसमूहंच उत्पादितवान। केवल द्युलोक और पृथ्वी ही नहीं, अपितु व्यक्ति के मन को रमण करने वाले, अत्यंत आनंद से आह्लादित करने वाले चंद्रमा की और समस्त जलसमूहों की उत्पत्ति भी आपने की। अतः अस्मान मा पीड़य। अतः हे भगवन, हे प्रजापति, हमारे सभी पीड़ाओं को आप हर लें, हमें किसी प्रकार की हिंसा न होवे, ऐसा आशीष प्रदान करें। पुनः हे प्रजापते, वयं याम इच्छाम मनसि निधाय हविः ददामः, सा इच्छा पूरिता भवेत्। हे भगवान प्रजापति, हम लोग जिस किसी इच्छा को मन में रख के आपके लिए हविः प्रदान करते हैं, हमारी वे इच्छाएं पूर्ण हो, ऐसा आशीष हमें आप प्रदान करें। एवं आसीत प्रजापतेः हिरण्यगर्भस्य च पूजनीयता। इस प्रकार Hirnaygarbh की, जो कि प्रजापति स्वरूप हैं, उनकी पूजनीयता रही है। ऋषियों के द्वारा इन भावनाओं से Hirnaygarbh की पूजा की जाती रही है। एतद् विषयकम एव इदं सूक्तम। यह Hirnaygarbh सूक्त इन्हीं विषयों से ओतप्रोत है। अस्य सूक्तस्य Hirnaygarbh प्राजापत्य ऋषिः त्रिष्टुप् छन्दः प्रजापतिर्देवता। इस Hirnaygarbh सूक्त के प्राजापत्य ऋषि हैं। त्रिष्टुप छंद के मंत्रों का संकलन इस सूक्त में प्राप्त होता और संपूर्ण सूक्तगत मंत्रों के देवता स्वयं प्रजापति परब्रह्म हैं। ऋग्वेदीयमिदं सूक्तम दशम मंडले प्रोक्तमस्ति। ऋग्वेद, संपूर्ण ऋग्वेद दस मंडलों में विभक्त है और दसवें मंडल में इस Hirnaygarbh सूक्त की चर्चा आती है। दसवें मंडल में यह Hirnaygarbh सूक्त कहा गया है।
सूक्तेऽस्मिन् दश ऋचः सन्ति, अतः दशर्चमिदं सूक्तम् उच्यते। इस सूक्त में दश ऋचाएँ हैं, इसीलिए इस सूक्त को दशर्च ऐसा कहा जाता है। अस्य पाठस्य अध्ययनेन भवान् वेदे विद्यमानस्य दार्शनिकसूक्तस्य परिचयं प्राप्तुं शक्नोति। आप इस सूक्त के अध्ययन से वेदों में विद्यमान दार्शनिक सूक्तों का परिचय ठीक ठीक से प्राप्त कर सकते हैं। वैदिक दार्शनिक सूक्तों से आपका परिचय स्वभावतः इस सूक्त के अध्ययन से हो जाता है। Hirnaygarbh सूक्तस्य मूल मंत्रान् ज्ञास्यति। आप Hirnaygarbh सूक्त के मूल मंत्रों का अध्ययन भी कर सकते हैं और Hirnaygarbh सूक्तस्य पदपाठम जानीयात। मूल मंत्र का पदपाठ किस प्रकार होता है यह भी आप इस सूक्त के अध्ययन से जान सकते हैं। Hirnaygarbh स्वरूपम ज्ञास्यति। आप इस सूक्त के अध्ययन से Hirnaygarbh के संपूर्ण स्वरूपों का ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। वैदिक समाजस्य चिंतनस्य उच्चतमं स्तरम् अवगन्तुं प्रवर्तेत। वैदिक समाज के अत्यंत उच्चतम स्तर रूपी चिंतन का अवगमन आप इस सूक्त के अध्ययन से कर सकते हैं। धन्यवाद।